नमस्कार बहुत स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में मैं हूँ आपके साथ अंशिका पाठक आज बात एक ऐसे रहस्य की जो अनसुलजा है दमतरी के दंड कारणे में आलोगिक शिवलिंग की चर्चा तो सब करते हैं लेकिन बहुत कम लोगों ने इसे देखा है जिसने भी शिवलिंग तक पहुचने की कोशिश की वो नाकाम रहा कहा जाता है कि प्रभू श्री राम ने शिवलिंग की स्थापना की थी शिवलिंग को बेहत चमतकारी माना जाता है लेकिन उस तक पहुचना नामुम्किन है कहा जाता है कि पहाड़ी पर मौजूद शिवलिंग की रक्षा हाथी, शेर और भालू जैसे जंगली जानवर करते हैं ऐसे में किसी का उस तक पहुचना नामुम्किन हो जाता है आज हम शिवलिंग की वास्तविक्ता का परताल करेंगे और जानेंगे हकीकत क्या है सोचिए कि आप जंगल में हैं, अचानक सामने जंगली हाथ ही आजाए आप पर हमला कर दे, क्या बच पाएंगे? चलिए मान लीजे, बच गए, फिर थोड़ा आगे बढ़िए, अचानक एक तेंदुआ आजाए आप पर हमला कर दे, आप पूरा डम लगा कर भागते हैं और आप फिर भी बच जाते हैं क्या आप घने जंगलों के बीचों बीच पूरी रात कुजारेंगे? नहीं न, हमारी टीम जंगली हाथी और तेंदुए के हमले के बावजूद जंगल में रुकी रही यकीन मानिये, जितना डर लग रहा था, वहां रुकना अद्भुत एहसास था क्योंकि सामने देव थे, देवों के देव, महा देव, आप भी देखिए क्या लग रहा है आपको? हमारा एक और सफर, एक और रहस्य की तलाश हमें कहानी पता चली, काड़ी उठाई, चल दिये खत्रे उठाए, रहस्य तलाशा, मिला तो मिला, नहीं मिला तो लोठाए बस हमें भी यह लगा था, लेकिन कदम कदम पर जो खत्रे मिले, उफ, उन्होंने हमारे होश उड़ा दिये रहस्य इस बार भी गहरा था, वजह इस बार भी बड़ी थी, लेकिन इस बार खत्रा कुछ और था हाला कि लोगों ने हमें सफर की शुरुआत में ही आगाह कर दिया था यह अभी किल्हाली में हुआ है, चाह से पांच लोग जाने की कोशिस भी किये थे, उसने हाथी के दौरा कुछल दिया गया और साथी में जो बच के वापिस आया थे, उसके घर तक पीछे करते हुए हाथी में उसके घर को और उन्हें सब को कुछल के माला जा यह तो हमें पता ही नहीं था, हमने तो सफर इस कहानी की वज़े से शुरू किया था हाँ, भगवान स्री राम चंद्र जी राम आयन काल में त्रेता युग में बताते हैं इतिहास में जिस समय खर और धूसन का बत की कामना लेके राम जी अब निकल पड़े थे तो राम जी उस खर और धूसन को मारने के लिए काफी प्रयास किये लेकिन वो खर और दूसन भगवान राम के द्वारा अपराजित होने के करण भगवान उनके इस्ट देवता भगवान सिव जी को इस्मरन किये तो भगवान सिव जी जो है एक लिंग आकार में जोती स्वरूप में साक्षात कार भगवान सिव जी उनको दरसन दिये तब कहीं खर और दोसन जो है परास्त हुए भगवान राम उनको मारे उसी जगा पर आज वहाँ जगा जो है इस छेत्र के लिए पूरे भारत वर्श के लिए इस मड़ी छेत्र है भक्त को भगवान चाहिए और भगवान को भग्त और हम देखना चाहते थे वो जगा जहां ये भग्त जाना चाहते हैं लेकिन हिम्मत नहीं कर पाते क्या है वहाँ से भालू चीता और नोमडी ये सब बाकी जानवर वहाँ विचित छेता है वहाँ पर क्या है खत्र हमेशा मंडाते आता है तो कि आम आदमी के लिए वहाँ पर सिप जगा नहीं है पर स्वय भू शीवलिंग उसमें एक सकती है वहाँ पर हातियों का और से वन्य पराणियों का बहुंत ही मतलब घेर्ट पहर है जैसे कि उस सीवलिंग से राम भगवान को एक बहुत बड़ी सकती मिली थी और उसमें एक राक्षस का वध भी किया था उस सक्ति से तो मैं यही कहना चाहूँगा कि उस पर जो घेरा है वो कहीं ने कहीं पर मतलब इस्वर की कहीं उस पर क्रिपा छिपी हुई लिया हमने कोशिश की, मदद मिली भी, बेशक अधूरी ही सही, मगर हमारे लिए इतना ही काफी था जो बंदा है आपको जगर इस्थान दूं से आपको दिखा क्या जाएगा इतने जाएगा निया हमारी मंजल थी उदन्ती टाइगर रिजर्व का जंगल, कहते हैं उसी जंगल में श्री राम का वो अदभुत शिवलिंग कहीं छुपा हुआ, हम जंगल के सबसे खरीब बने गाउं में पहुंचे, श्री लंका से लेकर इस जंगल तक रावन का सामराज्य था और यहां रावन के भाई खर और दूशन राज करते थे पौरानी गुरंतों में आमने रावन को लेकर जितनी भी कहानिया सुनी है, इन कहानियों में रावन का किर्दार हमेशान नकारात्मक रहा, जिसके चलते हुए हम हर साल रावन का दहन करते हैं, लेकिन इस वक्त जिस जबापर मैं मौझूद हूँ, वहां रावन को भगवा पूजाय बनाकर उसकी पूजा की जाती है, नमस्कार मेरा नाम है आदी तिराय और इस वक्त मैं मौझूद हूँ, 36 गड़ के धमतरी के दंड कारन ने के जंगल में हुए हुए हजारों साल से यहां राम और रावन दोनों की पूजा की जाती है, अब यह तो साफ था कि यह जगत रेता काल से जुड़ी है, लेकिन हमें तो जंगलों में छुपा शिवलिंग तलाशना था, और यह हाथियों के हमले वाली कहानी क्या वाकई सच है, यह सोच ही रहे थे कि तभी हमें कुछ दिखा, अकेला हथी तकी जुड में, जुड में, कब की बात है, और देख़ दिखोई सोहिनागा, महिना हुई, आईए आपर एक महिना हुआ, इतने हाथिया मोलतर चांट तो बराप ống तिफिशी थे 335 तिफिशना ओस नहीं है, तो आप लूग जंगल में कहते थे किया, जंगल से कई और घरों को हाथियों ने निशाना बनाया था मानने ताही कि रहस्य में शिबलिंग की खोज में जो भी वेक्ती जंगल की तरफ जाता है हाथी उसका पीछा नहीं छोड़ते और उसके घर तक गाओ में आकर उसका पीछा करते हैं ये गाओ के भीतर एक घर बना हुआ है इस घर के कुछ लोग जंगल गए थे और जैसे ही वो जंगल गए जंगल से हाथियों ने उन्हें भगाया और उनके पीछे पीछे आकर उनके इस घर को पूरी तरीके से तहस नहस क तबाह कर दिया जैसे तैसे इस घर के लोगों ने गाउ में भाग कर अपनी जान बचाई है हमने सोचा कि जंगल में तो जंगली हाथी हमला करेगा ही और गाउ में हाथी खाने की तलाश में आते होंगे और घर तोड़ देते हो जिसे लोगों ने शिवलिंग से जोड़ दिया जो भी हो शिवलिंग तो तलाशना ही है हमने गाव वालों से मदद मांगे यही लोग हैं आपको जो हाथी वाली जगा पे दे जाएंगे जाएंगे तो आप जाएंगे तो आप जा सकते हो गाव वालों ने साफ मना कर दिया नगरी से साथ आए शक्स ने भी हमें दूर से ही रास्ता दिखा दिया यहां आपको एक नदी मिलेगा नदी से आप सीधा जंगल के तरफ आप सीधा निकल जाओ आप तंडी रास्ते से यहां यहां क्यांद यह वाले रास्ता है आदी हकीकत आधा फसाना की टीम के सामने विशाल जंगल था हमें जंगल पार करके उस पहाड तक जाना था माननता है कि वहीं श्री राम के शिव आज भी दर्शन देते हैं हमें जंगल में चलते चलते कई घंटे बीच चुके थे लेकिन हाथी क्या कोई जानवर नजर नहीं आया था हमने सोचा यहां कोई हाथी है भी या नहीं इस पूरे लाके में जगा जगा पर हाथियों का मल पड़ा हुआ है गावालों के कहना है कि इस जंगल में सैक्ड़ो हाथी है जो रहसे में शिवलिंग की रक्षा करते हैं यह पूरा मैदानी इलाका है और मैदानी इलाके में हर जगा हाथियों का मल पड़ा हुआ है तभी गांवालों का दावा दीवार बनकर हमारे सामदे खढ़ा होगे देखें जिस तरीके से गावगणों ने हम बता थाए जैसे ही हम जंगल में जाएंगे उस राज से महीं शिवलिंग की रक्षा करने वाले हाती हमारे सामने ख़़े होगे यह दंतेल हाती जो है, हमारे सामने खड़ा हुआ है, हमारा रास्ता रोके हुए, आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं हम एक बार, यहां से रास्ता जा रहा है, लेकिन हमारे सामने सबसे बड़ी चुनोती है, यह जंगली हाती, यह कोई पालतू हाती नहीं है, यह जंगल के व थोड़ी देर हाथी अपने में मस्त पानी से खिलता रहा, फिर वो हमारी तरफ चलने लगा हाथी पहले हमारी तरफ बढ़ा, फिर दूसरी तरफ जाने लगा हमने सोचा खत्रा टल गया, लेकिन ये हमारी भूल थी चिता हुनी थी हाथी के हमें, कि हम इस रास्ते पर आगे न बढ़े जो भी इस रास्ते पर उस जंगल में आगे बढ़ा, हाथी उन्हें उन्हें मौत के खाट उतार दिया हाथी वापीस जा रहा है हम फौरन वहां से भागे, हमने पीछे मुढ कर देखा तो हाथी पीछे नहीं आ रहा था हम फिर वापस गए, हमें लगा हाथी लौट गया, लेकिन वो घने पीडों में छुपकर हमारी ओर बढ़ रहा था दादा हाथी फिर यहां से आगया आई, दादा यह फिर यहां से आगया ओ, दादा भागी, दादा भागी जल्दी, जिस रास्ते से हम जाने के कोशिश कर दादा जल्दी अचानक हाथी ने हमला कर दिया ना हाथी जुन्द में था, ना ही उसके साथ कोई छोटा बच्चा था यानि हम उसके लिए खतरा नहीं थी फिर भी हाथी ने इतनी दूर आकर हम पर हमला किया आखिर क्यों, कुछ समझ नहीं आ रागा जो भी हो, पहले शिवलिंग को तलाशेंगे, तब सोचेंगे एक दूसरे रास्ते से हम लोगों ने उस रास्ते में शिवलिंग के पहार की तरफ जानी की कोशिश की देखिए लेकिन यह हाथी घीं फिरकर वहां भी आ गया हाथी हमसे तेज दौर सकते हैं और वहां ऐसा कोई विशाल पेड़ भी नहीं था जिस पर चड़कर हम छुप पाते लेकिन श्रीराम के शिवलिंग तक तो जाना ही था हमने फिर रास्ता बदला लेकिन इस बार एक बेतरीन उपाय सोचा हमें लगा था ट्रिक काम कर गई लेकिन ये हमारी भूल्ट कि देखे हम लोग फिर रास्ता बदल पर रास्ता बदल रहा है रास्ते में के बाहर पर जाने की कोशिच कर रहे हैं वो ड्रोन है हमारा रहा हम हाथियों को लोकेट करने की कोशिच कर रहे हैं कि वो किस इलाके में है जिस इलाके में हाथी नहीं होंगे हम लोग उस इलाके हर कोशिश नाकाम हो रही थी खास बात ये थी कि हाथी अमूमन जुन्ड में चलते लेकिन हमें यहां जितने हाथी मिले थे वो अकेले घुम रहे थी वो भी हर जगा जैसे वो पहरा दे रहे हैं आधी अकीकत आधा फसाना की टीम जिस रास्ते से शिबलिंग की ओर बढ़ने की कोशिश करती कोई न कोई हाथी रास्ता रोक ले था यहां खत्रा कम दिख रहा है हाथीओं का मल पूरे रास्ते में कहीं नहीं है ओओ हाथी जादा वो इसी तरफ देख रहा है मुझे नहीं लगता है हमें जाने देगा रहस्ते में शूलिंग की तरफ बड़े मुश्किल से पचास मीटर की दूरी होगी जादा वो हमारी तरफ आरह है दादा हमारी तरफ आरह है कि मुझे जल्दी चुड़ेंगे नहीं करदा वाधी तरुफ फास ऑर जादा भागाई जल्दी वकुन थी काशते भागत वाखते कफ़ दम भूलिया हम भाल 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 बाचे ति अब बस बहुत हुआ हर बार किश्मत साथ नहीं देगी अब वैसला करने का वक्त है जादे चलिए वापीश चलते हैं अब जंगल में आने की भूल नहीं करेंगे और अखेले तो बिल्कुल नहीं जाएंगे वापीश चलिए चलो हमने कई बार रास्ता बदला कई ट्रिक अपना है ड्रोन उड़ाया हाथियों की लोकेशन देखते हुए आगे बढ़े शरीर पर जंगली तुलसी रगड कर अपनी गंध मिटाई ताकि हाथी हमारी इंसानी गंध ना सूंग पाए लेकिन न जाने कैसे कोई न कोई हाथी हमारा रास्ता रोक लेता जैसे वाकवी हमारी पहरेदारी कर रही हो यह कैसे हो रहा था यह समझसे परे था लेकिन ये समझ में आ गया था हम दिन में पहाड तक नहीं पहुँच पाएंगे हमने तैय किया कि हम रात में जाएंगे और अंधेरे में हाथियों को चक्मा देकर पहले पहाड फिर शिवलिंग तक पहुँच जाएंगे लेकिन क्या ही हमारी ट्रिक सफल हुई चल जी देखते हैं चारों तरफ घुप अंधेरा रोशनी के नाम पर सिर्फ टॉर्च और कैमरा लाइट और हर ओर से आती जंगली जानवरों की आवाज है रात में हाथियों से ज़्यादा खत्रा शेर और तेंदुए जैसे खुखार जानवरों का था नजाने कौन कहां घात लगाए बैठा हूँ रात में हाथि सूते हैं और इस वक्त हम हाथियों से नजर बचाकर फिर से जंगल का सफर शूरू कर रहे हैं ताकि किसी तरीके से हाथियों से छुप छुपा कर हम लोग उस शिवलिन तक पहुच पाएं आधी अकीकत आधा फसाना की टीम जंगल में बस कुछ किलोमीटर ही चली थी कि अचानक टीम को रुखना पड़ा हम जमीन पर लेट गए हाथी जुन्ड में थे उन्होंने हमला कर दिया तो बचना नामुम्किन हो जाएगा आधी हमारा पीछा नहीं छोड़ रहा है आज दंभर उन्हात्यों नहीं हमें रास्ते में शीवलिंग के पहार के आसपास भी नहीं बटपने दिया रात में जब हमने इसे मजरेश शुपाकर दूसरे रास्ते से शीवलिंग के तरफ जाने की कोशिश की तब यह हाथियों क हमारे रास्ते में रोड़ा बना हुआ है 20 से 22 हाथी विशाल काय हाथी कि हम वजूद है हाथी थोड़ी देर पानी में रहे फिर अचानक जंगल में नजाने कहां चले गए अब रास्ता साफ था हमने सावधानी से आगे बढ़ना शुरू किया तभी सूखी पत्तियों पर किसी के चलने की आहट सुनाई थे हम फिर छुप गए नहीं ये कोई जंगली जानवर नहीं ये तो इनसान थे हमने पूछा तो पता चला ये फॉरे स्ट्रेंजर्स थे जो गष्ट पर निकले थे हांती की क्या है मैं तो हम लोग बार पर पर जाता है कि तीन-चार्ट मीटा हम लोग खुट धागना पड़ता है एक बार तो ऐसा है कि हम लोग वह बंडना दी गाई लोग में यहां उकसित है और अचनाक चना चना पार पाहाड की अधिक आ गया अब हमारे साथ वन विभाग के लोग थे जिने जंगल के चप्पे-चप्पे की जानकारी थी हमने सोचा कि अब तो हमें पहाड तक पहुँचने से कोई नहीं रोक पाएगा लेकिन ये सुकून लंबा नहीं चला थोड़ी दूर पर हाथियों का एक और जुन्ड हमारा रास्ता रोक के खड़ा दो किसी पहरेदार की तरह आँखों के सामने दहशत थी जान बचाने और छुपने के चक्कर में हम ये सब साफ साफ कैमरे में कैद भी नहीं कर पा रहे थे तरह हमारे अलिडिलाट कितना लाइट रिलाट थे आज़र सुनिए तो नहीं यहां सब्सक्राइब नहीं आ सकते तो हाथी हमसे ज्यादा दूर नहीं थे सरासा हिले और वो हमला कर देंगे और वही हुआ फॉरेस्ट रेंजर्स ने साइरन बजाना शुरू कर दिया हमने आसपास टॉज मार कर चेक किया तो बड़ इसके जाए जल्दी नहीं चड़ता है गाने अगिने हाथी शायद साइरन की आवाज से डर कर रुख गया थू हमने सोचा एक बार रास्ता बदल कर कोशिश करते लेकिन फॉरेस्ट ट्रेंजर्स ने साफ कह दिया कि अब वो हमें जंगल में नहीं रुकने देंगे हम हार गए थे तो क्या श्री राम के शिवलिंग का ये सफर यहीं खत्म हो जाएगा